मार्केट को प्रॉपरली किस तरह से अनलाइस किया जाए कि आपको सही मैनर में समझा जाए कि वही अब बिटकॉइन का नेक्स्ट मूव अपसाइड पे है या डाउन साइड पे है क्योंकि अभी तक मैंने आपको ये तो समझा दी है बहुत अच्छे से कि लिगूडेशन क्य क्या होती है funding rates क्या होते है momentum आपने किस तरह से find करने है आपने किस तरह से वॉल्यम अप्लाइ करने है प्राइस एक्षिन और जितना कुछ भी है मैं आपको सब कुछ इन डेप्स समझा चुका हूँ लेकिन अभी भी आपके दिमाग में ये सब कुछ जरूर होगा कि उन ची को फर्दर discuss करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अभी कुछ ऐसे topics हैं जो मैंने आपके साथ नहीं किये reason simple है एक तो वो थोड़े से बोर भी हो जाते हैं और कुछ complex भी थोड़ा बहुत बॉल सकते हैं लेकिन इन चीजों से हटके majority जो है उस तरह की topics को जायदा एहमियत नहीं देते हैं जिस वजह से आप मेरा जो time है उसको एहमियत नहीं देते हैं तो इस तरह की video लाना मुझे से लगता है कि मेरा वक्त जाया करने वाली बात है तो अगर तो आप चाहते हैं कि proper manner में उन concepts को भी discuss किया जाए तो आपने simply करना क्या है कि आपने इस वीडियो पर प्यार दिखाना है अब आप जिस तरह से भी दिखाते हैं like करके comment करके अपने किसी friend के साथ ये video share करके जो है वो analyze करेंगे अब इस topic को आगे discuss करने से पहले मैं एक चीज़ आपको बता दूँ कि इस तरह की topics में बहुत जादा effort लगती है और खास तोर पर अगर आप मेरे चैनल पर जाए तो आपको ऐसा ऐसा content मिलेगा जो आपको पूरे YouTube कहीं पर भी नहीं मिलने लगा कोई ऐस यूट्यूबरी नहीं है जो आपको इस तरह की value जो है free of cost provide कर रहो कोई premium में भी नहीं कर सकता लेकिन free of cost भी कोई नहीं कर सकता simple सी बात है तो मैं अपना time spent कर रहा हूं मैं जो है अपनी effort कर रहा हूं पूरी ताकि आप लोग खुद की independent journey उसको continue करें लेकिन आप मैं भी चा कर रहे हैं कि channel की growth हो मुझे जो है motivation मेले further आपनों को content deliver करने की साथ ही आप comment section में भी नहीं share कर रहे है कि आपको क्या फाइदा हो रहा है video से या नहीं तो मुझे फिर ऐसा लग रहा है कि इस तरह की topics हैं ज्यादतर अवाम को शायद समझ नहीं आ रहे तो इनको फिर discuss करना ब आप मुझे इसका बिल्कुल जो है बता सकते हैं ताके मैं इस तरह की जो videos हैं उनको continue रखूँ और अब हम आते हैं असल topic की तरफ और वो topic है किस तरह से आप Bitcoin का next move analyze करेंगे proper इन technical चीज़ों को apply करते हुए तो without any further due हम जाते है screen पे और समझते हैं इन सब चीज़ों को practical manner में मैं सब कुछ remove कर देता हूं ताके आपको सही से समझ जाए चीज़ों की अब आप देखें करेंटली प्राइस चल रही है 64,370 अब प्रॉपर ली इस चार्ट पे आपने analysis किस तरह से करना है आपने करना है top-down notch का इसनमाल आप सब से पहले हाई time frame पे चले जाएंगे मैं आप से यह आपको एक weekly level मिल गया है जो कि 66,200 के आसपास का अब आप आ जाएंगे कौन से time frame पे daily time frame और यहां पे आने के बाद हम जो है analysis करेंगे currently हमारे पास important level कौन से है हमारे बिलकुल आपके सामने जो है यह वाला एक important level है जिस पे prices वक चल रही है clear हो गया और उसके analysis करना चाहरे हैं trade करना चाहरे हैं तो आप four hour time frame पे चले जाएंगे यानि four hour पे trade करने का criteria यह है इसी तरह अगर आप one hour पे trade कर रहे है 30 minutes पे trade कर रहे हैं आप इस तरह time frame के साब से नीचे जाते रहेंगे top down जो notch है उसके इसके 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 बाद अब हम देखते हैं कि market currently क्या कर सकती है simply यहां पर हम volume जो है उसको read कर लेते हैं volume आप देखें तो थोड़ा सा volume आ रहा है और यहां पर मारे पास important level of resistance भी है क्या break कर पाएगी क्या break नहीं कर पाएगी अब मैं आपको एक बात बता दूँ यह तो मैं भी आपको सिखा दूँगा किस तरह से आपने इसको proper आपको जो देगी आपने वह वेल करना है लैसे market support पे आ गई है आपको लग रहा है हाई chances है market bounce होगी तो यहां पर आप entry बना लेंगे simple सी बात है अगर यहां पर लग आपको market गिरेगी तो आप wait करेंगे जो futures trader है जो मैं recommend नहीं करता वो obviously sell करेंगे तो यह तरह से चीज जो ह है अपना upward move continue रख सके जा कहां तक सकती है तो उसके लिए हम जो है liquidations को और दुसरी चीजों का help लेंगे लेकिन उसे पहले हम जो है यहां पर साथ ही आ जाते हैं USTT dominance पे चार्ट अगर आपको गंदा लग रहे है यह भी मैं आपके लिए साफ कर देता हूं UST dominance basically बता रहे है कितना पैसा stable coin USTT में currently आप देखें 5.4% crypto का पैसा stable coin USTT में अगर यह bounce होता है मतलब दुबारा convert हो रही है money किस में वापिस हमारे पास stable coin में convert हो रही है इसका मतलब इसका bounce होना market का गिरना है simple सी बात है currency आप देख सकते हैं यह गिर रहे है तो हमारे पास जो market है वो pump ही कि यह जा रही है अब हो क्या सकते हैं जरा हम उस चीज को देख लेते हैं इस वक्त आप देखें यह हमारे पास strong डेली लेवल सपोर्ट का उस पर आ चुकी है ऐसे ही है और उसके इलावा क्या हो सकता है currently हम देखें तो हमारे पास next support जो important आ रहा है वो यह वाला लेवल है तो यहां पर possible एक fake out होके market जो है वापस bounce कर सकती है हो सकता है probability है यहां तक भी विग दे दे उसका हमें नहीं पता लेकिन chances दैता किसकी है कि market ने यहां से वापस USTD dominance में bounce करने है USTD dominance के bounce करने की वाज़े से जो bitcoin है वो वापस हमारे पास जो है नीचे आ जाएगा कुछ इस तर हो गया अब इतना हो जाने के बाद आपने जो है एक और चीज़ भी देख लेनी है cme futures यहां पर आपको नज़र आ रहा होगा btc1 basically cme futures को भी मैंने depth explain किया हुए आप देख सकते हैं जाके तो इसको भी आपने price section के साथ combine करना होता है let's say यहां से USTD dominance के bounce की chances है साथ ही अग अगर हम cme gap को देखें और cme gap हमें downside पर नज़र आजए let's say cme gap हमें यहां इस तरह आसपास range पर नज़र आजए तो यह एक और further confluence है कि market जो है इस तरह से गिर सकती है gap को भी फिल कर सकती है resistance में भी है market की यहां पर हमारे पास clear आपको एक bearish divergence भी नज़र आ रही है थोड़ price action क्या है market structure क्या हो रहा है यहां पर यहां पर मैं कुछ volume की चीज़ों को देख रहा हूं उसके साथ हम proper manner में chart patterns को apply कर रहे हैं और अभी कुछ आगे और चीज़े हैं जो कि हम discuss करेंगे अगर आपको इनकी नहीं समझ आ रही है तो मैं आपको एक बात बता दूँ कि आपको proper manner में सीखना होगा आपने करना क्या है कि चैनल पर जाना है जो प्लेलिस्ट प्रॉपर मैंनर में को सीखना स्टार्ट करते हैं और अगर तो आप अपना learning कर और चौटा करना चाहते हैं यानि मेरे साथ one-to-one mentorship में बेसिक से advanced level तक प्रॉपर ही सब master करना चाहते हैं तो simply description में मैं नमबर दे दूँगा आप अपर साथ नमबर पर जो है contact करके फर्दर जो personal mentorship की details है वो हासल कर सकते हैं अब हम जाते हैं वापके screen पे अब आपको की जरूरत नहीं है डिक्सी को भी देखने की जरूरत नहीं है उसके लावा हमारे पास total gaps है इनको आप देख सकते हैं एक bigger picture के लिए इतना को clear हो गया अब आपने आना है coin glass website पे यहां पे आने के बाद funding rates और liquidation इतना आपको समझ आ गया कि आपने funding rates को bigger picture के लिए कैसे analyze करें आपको बस पता लग जए overall market bullish है बेरिश है क्या कर रही है currently neutral है अगर तो यहां पी यह हमारे पास shots open होते हमारे पास जो bitcoin है let's say वह अपने support पे होता bitcoin support पे आ गया usdt dominance अपनी जो resistance है उस पे आ गयी है मैं इसको ज जा गई यह चीज के सार से work कर रही है volume आप रीट करना आता है सही से उसके लावा आप यहां पर आगे funding rates को देखने है और यहां सब shots open है और bitcoin पी support पे हाई chances है कि यहां से dominance reject होगी जो bitcoin है वो bounce हो जाएगा clear हो गया तो इसी तरह आपने जो है साथ ही इसकी जो liquidation है map इसको भ जाना चाहिए हमारे जो यहां से गिर जाना चाहिए हमारे जो USTD dominance है वो play out हो जाए ठीक है यहां पर हमारे पास जो USTD dominance है वो play out हो जाए लेकिन अगर यह fake out करती है और simply यहां पर आती है उसके बाद वापस चली जाती है तो आपको यह एक विक नजर आएगी इस तरह की ठीक है और हमारे पास जब तक यह RSI की divergence है वैलिड है तब तक हमारे प हमारे पास अपसाइट पर 67 maximum price यहां जा सकती है downside price maximum यहां पर 60,000 के लेवल पर तो आपको max levels भी पता चल चोगी है current situation को आपको देखते हैं अंदाजा हो गया है overall हमें market में bearishness नजर आ रही है क्यों bitcoin resistance पर है USTD dominant support पर है RSI की इसमें bullish divergence है यहां पर हमारे पास जो है bearish divergence हो हो है उसके लाव हमारे पास जो funding rates थे जो कि पहले short open हुए थे अब जो है आइस्ता इस्ता long open हो रहे हैं अब neutral होती जा रही है market और उसके लाव liquidation map को अगर आप देखें तो maximum हमारे पास जो liquidations है वो downside पे है इस तरह से आपने सारा कुछ देखते हुए general बड़ी picture में bitcoin का analysis करना है अब आपको idea हो गया है या तो bitcoin यहां से गिरेगा या अगर bitcoin थोड़ा जाता भी है तो fake out करके इस तरह से गिर जाएगा simple जी बात है अब कितना गिरेगा गिरने के बाद कहां से bounce हो जाएगा इसी तरह आपने सारा कुछ जो है proper manner में फिर से apply करना होगा कुछ time बाद refresh करे तो यह data फिर से refresh हो जाता है क्योंकि continuously जो traders है वो अपनी positions को change कर रहे होते हैं तो आपको अच्छे तरीके से समझ आगे आपने किस तरह से deal करना है रही बात alts में entry लेनी की तो आपने simply bitcoin के analysis इस तरह से करना है और मैं फिर आपको गजांपल दूँ let's say bitcoin support पे है हाई chances है multiple reasons की bitcoin bounce होगा clear है अब वहाँ पे आपको कोई अच्छा alt जो है नजर आ रहा है आपकी नजर में है तो आप उस particular जो alt है उसको trade कर सकते हैं simple सी बात है यहां पे अगर आपको यह अच्छा नजर आ रहा है तो आप इसको फिर जो है उसे साफ़ से trade कर सकते है market structures को liquidations वगारा को analysis करेंगे तो वीडियो का होता है the end यकीना आपको बहुत अच्छा लगा होगा कि आज हमने किस तरह से proper manner में बिट कोई का analysis की है और आपको खुद भी काफी चीजों की समझ आ गई होगी और अगर तो आपको basic चीजों का नहीं पता और आप basic सीखते हैं advanced level तक जाना चाहते हैं उसका मैंना आपको बता दिये कि परसनल mentorship की आप access description में दिये गए और शैप number की through कर सकते हैं उसके लावा अगर आप चाहते हैं किसी और topic को cover किया जाए मुझे comment section में आप उसका भी बता सकते हैं तो फिर मिलते हैं next video में किसी और important topic के साथ अपना ख्याल रखें अपना